नमस्ते, गॉस्पेल ट्रुथ में आपका स्वागत है। आज हम लोग ज्योतिर्लिंग की परंपरा में वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग की बात करेंगे। अब वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग के बारे में थोड़ा सा यह है कि इसको दो या तीन जगह ऐसी कहा जाता है कि लोग कहते हैं कि वैद्यनाथ का ज्योतिर्लिंग ये है या ये है या ये है। आ, मूल रूप से दो जगह में थोड़ा सा वो है। पहला ये महाराष्ट्र के बीड़ जिले के परली में स्थित जो वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग है उसको कुछ लोगों की मान्यता है कि वो ज्योतिर्लिंग है। और दूसरा जो वैद्यनाथ है वो देवघर बिहार बंगाल के बॉर्डर पे जो स्थित है उसको कुछ लोग कहते हैं कि वही वैद्यनाथ है। ज्योतिर्लिंग जो भी हो, आज हम परली जो में स्थित वैद्यनाथ की ज्योतिर्लिंग की बात करेंगे। अगले एपिसोड में हम देवघर में स्थित वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग की बात करेंगे। ये जो परली वाला वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग है, ये जब कन्याकुमारी से उज्जैन की अगर एक कोई सीधी रेखा आप खींचिए खींचिए तो उसमें कहीं बीच में इस परली नाम की जगह में ज्योतिर्लिंग आता है। मेरू या नागनारायण पर्वत में की श्रृंखला है, उसी के पे ये बना हुआ है। और यहाँ पे तीन नदियों का संगम भी है, ब्रह्मा, वेणु और सरस्वती। इन तीन नदियों का जो संगम है वहां पे पे ये वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग परली वाला है। इस गांव में जहां पे स्थित है उसको कुछ लोग कांतिपुर भी बोलते हैं, कुछ लोग मध्य रेखा वैजंती भी बोलते हैं और जयंती भी बोलते हैं। कथा यह है कि वैद्यनाथ भगवान से योगेश्वरी दे, जो देवी हैं उनका विवाह होना था। सब कुछ तय हो गया, बारात लेके वैद्यनाथ भगवान को जाना था और बारात चूंकि देर से आई, मुहूर्त खत्म हो गया था, तो जितने बाराती आए वो सब पत्थर बन गए थे। और ऐसा कहा जाता है कि जो योगेश्वरी हैं वो इनकी राह देखती ही रह गई। दूसरी कथा यह है कि जब समुद्र मंथन हुआ तो धन्वंतरी और अमृत ये समुद्र में से निकले, तो भगवान विष्णु ने धन्वंतरी और अमृत को शिवलिंग में छुपा दिया। अब जब राक्षस इस शिवलिंग में जाके और उससे अमृत लेने की कोशिश करें तो वहां से लपटें निकलने लगती थी, लेकिन जब देवता इसको जाके छूते थे तो वहां से अमृत की धारा बहती थी। ऐसे मान्यता है कि आज भी इसीलिए लोग जब वहां वैद्यनाथ जाते हैं तो शिवलिंग को छू के उसके दर्शन करते हैं, क्योंकि मान्यता यह है कि वहां से आज भी वो अमृत की धारा निकलती है। इसीलिए इस जगह का नाम अमृतेश्वर या धन्वंतरी भी कहा जाता है। वैद्यनाथ को इसलिए भी जाना जाता है कि यहाँ के जो यहाँ के जो पहाड़ हैं, जो यहाँ की खेत हैं, वहाँ पे बहुत से आयुर्वेद वाले प्लांट होते हैं। तो उन आयुर्वेद वाले प्लांट के चारों तरफ होने से जो वैद्य की उसके लिए बहुत से वैदिक पद्ध-, पद्धति ऑफ जो इलाज है उसमें उनका काम आता है, इसलिए भी इस जगह को वैद्यनाथ कहा जाता है। यहाँ पे विष्णु ने देवताओं और राक्षसों के उसमें देवताओं की मदद की थी, इसलिए इसको वैजंती भी कहा जाता है। इससे रिलेटेड एक और कथा है कि रावण कैसे जाके कैलाश पर्वत पे उन्होंने भगवान शिव की आराधना की, और वो, वो मैं जब अगला एपिसोड आपका देवघर का वैद्यनाथ के बारे में बात करूंगा तो उस शिवलिंग की कहानी करेंगे। यहाँ पे जो मंदिर बना हुआ है उसका जो प्राची या गवाक्ष है उसका इस तरह से वो बना है कि जो सूर्य की जो पहली किरण है, सुबह का जो सूर्य की किरण है वो सीधे लिंग मूर्ति पे पड़ती हैं, और जिसके लिए स्पेशल प्रेयर होती है, स्पेशल प्रार्थना होती है। इसका जो सीढ़ियां हैं वो 1108 में बनी थी और उसको घाट कहा जाता है। यहाँ की जो लिंग मूर्ति है वो शालीग्राम पत्थर से बनी हुई है, बहुत ही सुंदर है, बहुत ही चिकनी। इस मंदिर का रेनोवेशन महारानी ahilyabai holkar ने 1706 में कराया था। त्रिशला देवी की जो पर्वत श्रृंखला है वहां से पत्थर लाए गए और वहां से इस, इस, इसका रेनोवेशन हुआ था। यहाँ पे एक राम राजेश्वर महादेव का भी मंदिर है जो वैद्यनाथ के पास में है, और वैद्यनाथ मंदिर के परिसर में ही 11 शिव मंदिर और भी हैं। जो वीर शैव लिंगायत परंपरा के लोग हैं उनके लिए वैद्यनाथ का जो ज्योतिर्लिंग है वो सबसे महत्वपूर्ण ज्योतिर्लिंग है। श्रीमंत पेशवा ने यहाँ पे एक बड़ा जमीन यहाँ पे दी थी जिससे इस मंदिर का, का, का काम ठीक से चलता रहे, और इस जगह को hari har मंदिर का भी स्थान बोला जाता है। हरि मतलब विष्णु और हर मतलब महादेव। ऐसा माना जाता है कि यहाँ पे भगवान कृष्ण की लीलाएं भी होती हैं और भगवान शिव भी यहाँ निवास करते हैं। hari har तीर्थ का जो जल है वो यहाँ के वैद्यनाथ लिंग पे चढ़ता है प्रतिदिन और उसी से इनकी पूजा भी होती है। यहाँ की एक और अनोखी बात है कि यहाँ जैसे सोमवार हुआ, चैत्र का महीना हुआ, विजयदशमी हुआ, जो विशेष पर्व होते हैं उसमें हरि विष्णु के ऊपर बेल पत्र और महादेव हर के ऊपर तुलसी चढ़ती है। जबकि जनरली क्या होता है कि विष्णु के ऊपर तुलसी चढ़ाई जाती है, बेलपत्र महादेव के ऊपर चढ़ाया जाता है, लेकिन यहाँ पे ये उलट ये उलट उल्टा किया जाता है। ऐसा भी माना जाता है कि मार्कंडे जी को यहीं पे जीवन दान मिला था, क्योंकि उनकी अल्पायु थी। फिर उन्होंने कैसे कैसे, मैं उस स्टोरी में नहीं जा रहा हूँ, ज़्यादातर लोगों को पता है कि यम की दृष्टि उन पर पड़ी, वो ले जा रहे थे, फिर कैसे शिव ने उनको उनको आशीर्वाद दिया और किस तरह से वो यहाँ पे वो हुए। और उन्हीं के नाम पे यहाँ पे एक तालाब भी है। यही वो जगह है जहाँ पे आपको अगर फेमस स्टोरी जो सत्यवान और सावित्री की है, जैसे वो नारायण पर्वत पर वो वट वृक्ष भी है जहाँ पे सावित्री ने तपस्या की और कैसे कैसे वो सत्यवान को काल के मुंह से छुड़ा के वापस लाई थी। और यहाँ की एक सबसे अद्भुत बात यह है कि यहाँ पे गणेश की बिना सूंड की एक मूर्ति जो बैठे हुए और थोड़ा बॉडी बिल्डर के शेप में है, वो एक मूर्ति भी यहाँ पे है। तो parli vaidyanath इंपॉर्टेंट ज्योतिर्लिंग है, आप कभी भी महाराष्ट्र जाएं तो यहाँ पे ज़रूर जाएं, इसके दर्शन करें, क्योंकि ये विवाद की ये असली कि वो असली, दोनों ही ज्योतिर्लिंग हैं, दोनों ही जगह शिव निवास करते हैं, चाहे वो परली हो चाहे वो देवघर हो, और दोनों जगह अगर चले जाएं तो इसमें कोई वो नहीं है, आशीर्वाद दोनों जगह से बराबर का प्राप्त होगा। यहाँ की एक बात और ध्यान रखिए, जब पुरुष यहाँ जाते हैं तो इस वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग में कमर से ऊपर उनको कोई वस्त्र नहीं पहनना होता है। आशा है अगले एपिसोड में हम वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग जो देवघर में स्थित है उसकी बात करेंगे और कुछ नई जानकारी आपको फिर देने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।